और कैसे हो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का The Engineer's Choice के इस लाइव सेशन में। मैं आदर्श एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का CHEMISTRY के थर्ड राउंड में, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़रूरी होने वाला है। इस राउंड में हम लोग लेके आए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पार्ट थ्री, और ये आप लोगों के एग्जाम के व्यू से बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होगा। एक बात आप सभी दोस्त ध्यान दें, क्योंकि आप सभी का जो सेकेंड ईयर में सारे दोस्त हैं वो फ-, फर्स्ट ईयर में जिनका ईयर बैक लगा हुआ है उनके लिए एक स्पेशल एग्जाम होने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो, काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित हो। तो उन दोस्तों को भी जरूर बताएं जो कि सेकेंड ईयर में जिनका फर्स्ट ईयर में बैक लगा हुआ है, वो भी इस वीडियो को देखें, वो भी अपने एग्जाम की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर पाए। इसी के लिए हमने ये वीडियो लेके आया है। तो आइए हम लोग इस सेशन की शुरुआत करते हैं। तो मैंने पहले ही वीडियो में बताया था पीवाईक्यू के फर्स्ट वीडियो में कि CHEMISTRY का एग्जाम जो है जब बीईयू लेती है bihar engineering university, तो टोटल सत्तर नंबर के एग्जाम होते हैं, जिसमें कि है आपके नौ क्वेश्चंस होते हैं। नौ क्वेश्चंस में से आपका जो है पाँच क्वेश्चन का आंसर देना मैंडेटरी होता है। और इसमें पहला नंबर क्वेश्चन जो होता है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, उसका, उसको आप लोग स्किप नहीं कर सकते हो, उसका आंसर देना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, नहीं दोगे तो आपके मार्क्स कटेंगे, ये चीज़ श्योर है। तो आइए इस सेशन का शुरुआत हम लोग करते हैं जल्दी से जल्दी, बिना समय को व्यर्थ किए हुए, क्योंकि आप सभी का एग्जाम बहुत ही जल्द होने वाला है। ठीक है, आइए पहला क्वेश्चन है आपका, what is optical isomerism, briefly explain. Optical isomerism क्या होता है, इसको छोटे संदर्भों में एक्सप्लेन करें। तो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म मैंने आपको पढ़ाया था एक लेक्चर, जिसमें आइसोमेरिज्म के बारे में अलग ही एक लेक्चर मैंने डाला था, जो कि लास्ट लेक्चर था आपका CHEMISTRY के मॉड्यूल वन का, उसमें ये बताया गया था कि ये क्या होता है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। तो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म तब ऑकर होते हैं, तब बनते हैं, तब इनका प्रोसेस होता है जब सब्सटेंसेस में क्या होता है, सेम मॉलिक्यूलर और स्ट्रक्चरल फार्मूला होता है। ठीक है, यही यहाँ पे दिया गया है कि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म ऑकर मेनली, देखो optical isomerism occurs mainly in substances that have the same molecular structure formula, जो कि मैंने अभी आपको बताया कि वैसे ये किस चीज़ में ऑकर होता है, जब सब्सटेंस के पास सेम मॉलिक्यूलर और स्ट्रक्चरल फार्मूला होता है तब। और इसमें मिरर टू मिरर का कोई ये सुपर इम्पोज नहीं करते हैं, और इसमें ये जो है एक दूसरे के मिरर इमेजेस का मिरर इसको बोल सकते हैं, मतलब ये एक, एक संदर्भ होता है जिसमें ये दोनों एक दूसरे को सुपर इम्पोज नहीं कर पाते हैं। और सिंपल वर्ड में कहा जाए तो we can say that they are mirror images of each other, मतलब एक सिंपल वर्ड में कहा जाए तो ये एक दूसरे के एक, एक शीशे के ही दो पहलू होते हैं, ये भी आप बता बोल सकते हो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के बारे में। ठीक है, alternatively it can also be found in substances that have an asymmetric carbon atom. और एक और बात है कि ये उन सब्सटेंसेस में पाया जाता है जिनका जो है एसिमेट्रिक कार्बन एटम होता है। अब एसिमेट्रिक कार्बन एटम क्या होता है ये मैंने आपको वीडियो में बताया, उसके लिए आप वीडियो देखो, थोड़ा मेहनत आप लोग भी करो हमारे साथ साथ, अभी तो आपको एग्जाम का मजा आएगा एग्जाम देने में। ठीक है, चलो अब सिंपल वर्ड में समझो कि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म क्या होता है। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म ऑकर्स कब ऑकर होते हैं, जबकि सब्सटेंसेस में जो है सेम मॉलिक्यूलर और स्ट्रक्चरल फार्मूला होते हैं, और लेकिन ये एक दूसरे में सुपर इम्पोज नहीं हो सकते हैं। और एक और बात ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म जो होता है, एक ही मिरर के दो पहलू को आप कह सकते हो, ठीक है। और एक और बात इसमें दिया गया है कि ये जो है वैसे सब्सटेंसेस में भी पाया जाता है जिनमें एसिमेट्रिक कार्बन एटम होते हैं। तो एक चीज़ आप इसमें एक वन लाइनर क्वेश्चन आपका निकल के आता है कि it can also be found in substances that have asymmetric carbon atom. ये आपके एमसीक्यू में पूछा जा सकता है। किन्हीं एक मित्र ने कमेंट किया था कि सर और भी पीवाईक्यू का सेशन लेके आइए और हमारे लिए मॉड्यूल, सारे मॉड्यूल्स का सीरीज लेके आइए। तो ज़रूर मेरे मित्र आपके लिए ज़रूर लेके आएंगे जल्द से जल्द। हम लोग भी लगे हुए हैं कि जल्द से जल्द आपको सारी चीज़ों का पीडीएफ को प्रोवाइड किया जाए, आपकी सुविधा के लिए हम लोग यहाँ पे हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपका यही था, what is optical isomerism, brief explain, ये मैंने आपको करा दिया। इसके बाद चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, व्हाट इज एन इनेंटियोमर। अब मैंने आइसोमर्स में आपको बताया था, इनेंटियोमर बताया था, डिजास्टेरियोमर्स बताया था, ये सब जो है आइसोमर्स के कुछ पार्ट होते हैं। आइसोमेरिज्म जो होता है तो उसके कुछ पार्ट्स होते हैं जिसमें एक इनेंटियोमर है। तो आइए हम लोग समझते हैं कि इनेंटियोमर क्या होता है, ठीक है। इनेंटियोमर क्या होता है, देखिए enantiomer are a pair of molecules that exist in two form that are mirror of images of one another. अभी हम लोग ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म जब पढ़े थे उसमें भी ये, ये लाइन आया था कि दे आर द, एक सेकंड, एक सेकंड रुक जाइए, they are the mirror images of each other, उसमें भी आया था ये लाइन, यहाँ पे भी आ रहा है two forms that are mirror images of one another but can not be superimposed one upon the other. मतलब ये आप कह सकते हो कि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म का ही एक पार्ट ये एनेंटियोमर्स भी है जो कि सुपर इम्पोज एक दूसरे में नहीं करते, और ये, ये भी जो है मिरर इमेजेस है एक दूसरे का, ठीक है। तो आप सिंपली बोलो कि enantiomer are pair of molecules that are not superimposed and are mirror images of one another. Clear है। चलो दूसरा क्वेश्चन आपका इसी के साथ कंप्लीट होता है। ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा बहुत जरूरी है, एक दो नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या अपने नोटबुक में नोट डाउन भी कर सकते हो कि enantiomer are a pair of molecules that exist in two form that are mirror images of one another but can not be superimposed upon the other. Clear. चलो बढ़ते हैं आगे। तीसरा क्वेश्चन आपका है डिजास्टेरियोमर्स। जब भी, जब भी हमने आइसोमर्स पढ़ा था लेक्चर फोर में, उसमें हमने डिजेस्टेरियोमर, इनेंटियोमर्स और भी बहुत सारे जो आइसोमर्स के फॉर्म थे उनके बारे में हम लोग पढ़े थे। तो इसमें से दो आपके लिए काफ़ी जरूरी है, एक आपका इनेंटियोमर्स और दूसरा डिजेस्टेरियोमर्स। दोनों का मैंने डिफिनीशन यहाँ पर करा दिया। हो सके तो अगले पीवाईक्यू सेशन में मैं आपके लिए इसका डिफरेंस भी लेके आऊँ, और आप इतने बुद्धिजीवी तो जरूर होंगे कि इसका डिफरेंस खुद भी लिख सकते हो। अगर मैं आपको जब समझा दे रहा हूँ कि इनेंटियोमर्स क्या होते हैं और डिजेस्टेरियोमर्स क्या होते हैं। इनेंटियोमर्स क्या थे? इनेंटियोमर्स वे थे जो कि एक दूसरे में सुपर इम्पोज नहीं हो पाते हैं, और ये जो है पेयर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि form of mirror images of one another. मतलब ये भी एक सिक्के के दो पहलू कहते हैं आप, उसी को form of one of mirror of one another कह सकते हैं, ठीक है। तो ये समझते हैं हम लोग कि what are diastereomers. Diastereomers are two molecule which are stereo isomers. देखो ये जो है स्टेरियो आइसोमर का एक पार्ट है, तो आप एक क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए ये भी आ सकता है कि स्टेरियो आइसोमर्स का एक पार्ट का नाम बताता हूँ। आप ये लिख सकते हो कि diastereomers are two molecules which are stereo isomers, same molecular formula, same connectivity, different arrangement of atom in space. देखो एक का डेफिनेशन यहाँ पे और आ गया कि भाई स्टेरियो आइसोमर्स क्या होते हैं, ठीक। देखो अब स्टेरियो आइसोमर्स क्या आ गया कि स्टेरियो आइसोमर्स क्या होते हैं, तो stereo isomers same molecular formula, same connectivity, different arrangement of atom in space. आप ये भी लिख सकते हो, एक नंबर का क्वेश्चन आपका इस, इस क्वेश्चन में भी एक क्वेश्चन आपका आ गया। देखो कितनी कमाल की बात है कि अभी एक क्वेश्चन हम लोग पढ़ रहे थे कि व्हाट इज डिजास्टेरियोमर्स, और इसमें एक स्टेरियो आइसोमर भी आ गया जो कि same molecular formula, same connectivity, different arrangement of atom in space. Clear? चलो अब देखो कि डिजास्टेरियोमर्स क्या था। डिजास्टेरियोमर्स क्या होते हैं? Are two molecules are stereoisomer, same molecular formula, same connectivity, different arrangement of atom in space, but are not enantiomers. लेकिन ये enantiomers नहीं होते हैं। ये enantiomers का मैंने डेफिनेशन आपको बता दिया था, आप डिफरेंस में भी लिख सकते हो। Unlike enantiomers which are mirror images of each other are non superimposable. मैंने बताया था कि they are mirror images of each other, mirror images of each other are non superimposable. ये भी बता दिया कि सुपर इम्पोज नहीं कर पाते हैं। वैसे ही diastereomers are not mirror images of each other and non superimposable. ये भी जो है नॉन माइनर इमेजेस होते हैं और नॉन सुपर इम्पोजिबल भी होते हैं, मतलब इनमें जो है मिरर इमेज भी नहीं होता। इनेंटियोमर्स का डिफरेंस जब आप लिखो डिजास्टेरियोमर्स का, तो उसमें लिख सकते हो कि they are mirror images of each other. Enantiomers में और डिजास्टेरियोमर्स में क्या लिख सकते हो, non, non mirror object of each other, ठीक है। हाँ, लेकिन एक बात है कि वो सुपर इम्पॉसिबल नहीं होता, ये सुपर इम्पॉसिबल होते हैं। कौन सुपर इम्पॉसिबल होते हैं? कौन? इनेंटियोमर्स। और नॉन इनेंटियोमर्स क्या होता है? डिजास्टर, डिजास्टेरियोमर्स क्या होता है? नॉन सुपर इम्पॉसिबल होता है, ठीक, इम्पॉसिबल। क्लियर है? चलो आगे बढ़ो। तीसरा क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं यहाँ पे। इसी के साथ हम लोग बढ़ रहे हैं अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपका काफी इजी है। What is the condition for reaction to be in equilibrium? Equilibrium के बारे में मैंने एक टॉपिक पे आपको पढ़ाया था कि इक्विलिब्रियम क्या होता है, उसके कुछ कीवर्ड्स भी मैंने आपको कहा था, जहां तक मुझे याद है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, ठीक है। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे आपका आ रहा है कि इक्विलिब्रियम के कंडीशन, मतलब इक्विलिब्रियम जो होता है उसमें रिएक्शन के कुछ कंडीशंस, कुछ शर्तें होते हैं, वो शर्तें क्या है ये हम लोग जानते हैं। तो क्या होता है, a chemical system is said to be in equilibrium when the concentration of chemical entities. अब केमिकल एंटिटीज क्या होता है, जो इकाइयां होती है वो केमिकल एंटिटीज कहलाता है, ठीक। जो कंसंट्रेशन होता है रसायन का, जो कंसंट्रेशन होता है केमिकल्स का, उनकी कुछ इकाइयां होती है जो कि केमिकल सिस्टम में होता है। केमिकल सिस्टम क्या कहलाता है, केमिकल सिस्टम तब कहलाता है जब इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम जो है उसके कुछ केमिकल इकाइयां होती है, जैसे कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स। अब रिएक्टेंट्स क्या होता है, जो रिएक्शन में इन्वॉल्व होता है वो रिएक्टेंट होता है, प्रोडक्ट क्या होता है, जब रिएक्शन कंप्लीट होता है तो एक प्रोडक्ट बनता है। जैसे एच टू हाइड्रोजन और सल्फर को मिलाकर सल्फ्यूरिक एसिड बनता है, तो हाइड्रोजन और सल्फर रिएक्टेंट्स हुए और सल्फ्यूरिक एसिड जो हुआ वो प्रोडक्ट हुआ, तो उसी को बोलते हैं हम लोग रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पे एक वर्ड आया आपका रिएक्टेंट, एक सेकेंड, एक वर्ड आपका आया रिएक्टेंट और एक वर्ड आपका आया प्रोडक्ट्स, ठीक है। नोट कर लो इस चीज को कि रिएक्टेंट क्या होता है, प्रोडक्ट क्या होते हैं। देखो रिएक्टेंट क्या होते हैं, reactants the वैसे एलिमेंट जो कि रिएक्शन में भाग लेता है उनको रिएक्टेंट कहा जाता है, और, और प्रोडक्ट क्या होता है, जब रिएक्शन कंप्लीट हो जाता है तो कुछ को एक कुछ निकल के आता है, उसको हम लोग बोलते हैं प्रोडक्ट्स। जैसे H two S O four product हुआ और उसमें हाइड्रोजन और क्या वो हो गया, सल्फर और ऑक्सीजन क्या हुआ, वो रिएक्टेंट हो गया। क्लियर है? Involved in a chemical reaction do not change or cannot change in time without the application of external influence. जब तक कोई एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस नहीं आएगा तब तक इसमें चेंज नहीं होगा केमिकल सिस्टम में, जो कि कंसंट्रेशन होता है अब केमिकल एंटिटीज, केमिकल एंटिटीज मतलब केमिकल इकाइयां जो होती है उनका कंसंट्रेशन में कोई चेंज नहीं आएगा जब तक कि कोई एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस का उस पर मतलब कोई बाहरी चीज़ का प्रभाव नहीं पड़े तब तक उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। और यही एक सिस्टम चलता है जो कि केमिकल इक्विलिब्रियम को बताया जाता है कि स्टेबल स्टेट में है, मतलब केमिकल इक्विलिब्रियम जो है स्टेबल स्टेट में होता है। यही कंडीशन है इसका कि जब एक केमिकल रिएक्शन होता है उसमें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट होते हैं और तब तक उसमें कोई चेंज नहीं होता है जब तक कि कोई एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस उस पर नहीं होता है। क्लियर है? और ये एक, एक और बात है कि ये एक स्टेबल स्टेट में होता है जो कि हमें बताया गया है यहाँ पे। इस यहाँ पे एक नोट करने वाली बात ये भी है, तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, चाहो तो इसको अपने कॉपी में नोट डाउन भी कर सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। एक बार रिकैप करो कि केमिकल सिस्टम जो इक्विलिब्रियम तब कहलाता है जब जब कंसंट्रेशन ऑफ केमिकल एंटिटीज जो कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट होते हैं वो चेंज नहीं, मतलब उनमें कोई चेंज नहीं आता जबकि कोई बाहरी चीज़ पे प्रभाव नहीं डालती है। क्लियर? और एक बात और होता है कि ये स्टेबल होते हैं, जब इनका रिएक्शन होता है तो ये इक्विलिब्रियम में स्टेबल होते हैं। ठीक है, क्लियर? चलो अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आइए देखते हैं कहता क्या है। ड्यूअल नेचर ऑफ लाइट, मैंने आपको प्लैंक थ्योरी पढ़ाया था, उसके बाद मैंने आपको बताया था ड्यूअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन, वैसे ही एक है आपका dual nature of light. Dual nature of light में क्या कहता है ये समझते हैं हम लोग। Light consist of a dual nature which mean sometime it behaves like a particle known as photons. एक फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मैंने आपको पढ़ा था, उसमें बताया था कि जो है लाइट भी फोटोन के रूप में प्रोग्रेस काम करता है, कब? जबकि कोई presence of light hits a material. याद होगा आपको डेफिनेशन मैंने आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ाया था, तो उसमें बताया था कि जब लाइट एक मटेरियल को हिट करता है तो उसमें कुछ पार्टिकल्स जनरेट होते हैं जिनको हम लोग कहते हैं क्या, जिनको हम लोग कहते हैं फोटोन्स। ठीक, which explain how the light travels in a straight line, जो कि बताता है कि लाइट कैसे स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, ये भी मैंने आपको बताया था। Sometimes light behave as the wave. अब देखो एक चीज़, अभी मेरे पास कोई टॉर्च है नहीं, नहीं तो मैं आपको एग्जांपल देता। देखो सिंपली समझो, जब वैक्यूम हम लोग अंधेरे रूम में टॉर्च को जलाते हैं, ठीक है, तो वो कैसे जलता है, एकदम स्ट्रेट लाइन में जाता है, उसका जो पेनिट्रेशन होता है नॉर्मली स्ट्रेट लाइन में जलाता जाता है वो, ठीक। और उसके बाद जैसे ही हम लोग कहीं मतलब ऐसे जगह पर जाता है जहाँ सब कुछ भरा हुआ है, तो वहाँ पे जब हम लाइट जलाते हैं तो ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके जलता है, ठीक है। जैसे मतलब यहाँ पे किसी चीज़ का लाइट आया, फिर थोड़ा कट गया, फिर आगे जाके वो लाइट आया, ठीक। तो उसी को हम लोग बोलते हैं वेव नेचर। और हम लोग ये पता ही है कि पार्टिकल जो होते हैं दो नेचर के होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं दो नेचर के होते हैं, पार्टिकल नेचर और वेव नेचर। तो वही यहाँ पे बताया गया है कि लाइट भी होता है वही दोनों दो नेचर का होता है। तो sometime light behave as the wave which explains how light bend और डिफ्रैक्ट अराउंड एन ऑब्जेक्ट। मैंने अभी आपको ये बताया था कि वो जो है छित मतलब वो छितरा जाता है। उसको क्या बोलते हैं कि वो अभी एक ऑब्जेक्ट पे जैसे पड़ रहा है तो वो टूट, टूटने लगता है, यहाँ से वहाँ वहाँ से वहाँ हो जाता है वो। लेकिन अब वैक्यूम मतलब एक खाली कमरे में आप लाइट को जलाते हो तो वो वैक्यूम में ट्रेवल करता है, एकदम स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, ठीक। और जैसे ही किसी ऑब्जेक्ट पे पड़ता है तो वो उसको उसमें डिफ्रैक्ट कर जाता है, मतलब वो उसको भेदन करके इधर उधर छितरा जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए VVI इसलिए है क्योंकि ये क्वेश्चन आपके लिए चार नंबर पाँच नंबर में पूछा जा सकता है, तो इसको हम लोग थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, थोड़ा अच्छे से इसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा डिटेल में हम लोग पढ़ते हैं कि क्या है आखिर ये। तो dual nature of light is exhibited by exhibited by photo electric effect. देखो मैंने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आपके लिए, मैंने लग रहा है कि मुझे बार बार आपके लिए क्वेश्चन आता जा रहा आता जा रहा है। Photo electric effect, refraction and interference मैंने पढ़ाया, डिफ्रैक्शन एंड रिफ्रैक्शन भी पढ़ाया, diffraction and photo electric effect. The photo electric effect is an example of light behaving as a particle. मैंने ये चीज़ आपको बताया कि जब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि लाइट एक मटेरियल को हिट करता है तो फोटोन्स, जो कि फोटोन्स होते हैं, तो उसमें एक इफेक्ट होता है जो कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है, और यह बताता है कि जो है लाइट जो है वो वेव नेचर का होता है, यही यहाँ पे दिया हुआ है। So it is confirmed now that light is a dual nature, और यह कंफर्म करता है इसी बात को कि लाइट जो है वो ड्यूअल नेचर का होता है। मैंने एक फिगर आपको लेक्चर टू में बताया था, उसमें भी यह चीज़ साबित होता था कि लाइट जो है वो ड्यूअल नेचर का होता है। आपको अभी, अभी समझ में नहीं आया तो आप जाके वो भी देख सकते हो लेक्चर नंबर टू, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा और वीडियो खत्म होने पर साइड में आपको सजेशन में भी वो वीडियो जरूर आएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे बता रहा है कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है वो प्रूव करता है कि ड्यूअल नेचर में होते हैं लाइट, ठीक है। और एक चीज़ और है कि लाइट जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन भी होता है। Light is electromagnetic radiation within the portion of the electromagnetic spectrum. जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में जाता है तो लाइट जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की तरफ ही बिहेव करता है। वही यहाँ पर दिया कि उसके कुछ सेवन बेसिक प्रॉपर्टीज होता है। Reflection of light, reflection of light आपने पढ़ा होगा, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होते हैं, फिर रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन में बहुत अंतर है, वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा अगर पॉसिबल हो सके तो, क्योंकि आपके लिए VVI भी लाने होते हैं। The light is consist of seven basic properties, I reflection of light, refraction of light, diffraction of light, diffraction भी होता है, पोलराइजेशन भी होता है इसका। ये सारे मैं आपके लिए एक काम करूंगा अगले वीडियो में जब मैं पीवाई बनाऊंगा तो इन सारों का मैं डेफिनेशन आपको कम से कम समझा दूंगा, ताकि आपके एग्जाम में अगर एक नंबर दो नंबर में भी क्वेश्चन आए तो आपसे ये छूटे नहीं, ठीक है। तो पोलराइजेशन ऑफ लाइट क्या क्या बताना है मुझे आपको नेक्स्ट वीडियो में, reflection of light, refraction of light, polarization of light, scattering of light, interference of light and dispersion of light. ये मैं आपको इसलिए बताऊंगा क्योंकि इससे आपको ये चीज़ प्रूफ हो जाएगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन भी लाइट में होता है, और ये कब कब बिहेव करता है, जब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम हो जाता है तो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पांच क्वेश्चन आज पढ़े हैं, उम्मीद, और मैं आप लोग के लिए होमवर्क क्या ही दूँ, लेकिन फिर भी उम्मीद करूँगा कि आप सभी कम से कम इस चीज़ को समझ लोगे और इसको अपने नोटबुक में नोट डाउन कर लेना। दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कैसा लगा वीडियो बता, अपने problems को भी कमेंट बॉक्स में आप जरूर पूछें और अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उनका भी एग्जाम अच्छा जाए। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सभी का एग्जाम बेहतर नहीं बेहतरीन जाए, और इसी के लिए आप सभी मेरे वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर अभी तक नहीं किया है तो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।